हलो फ्रेंट्स, वेलकम टू जेवी स्टडी हब तो फ्रेंट्ड्स, आज की जो वीडियो होने बाली है हमारी वो है तू दग कोकुवाइ विलिम वर्ट सबर्थ ये वीडियो हमारी UGC Net UPPGT, UPTGT KBS, ENBS के एकजामस में काम आने बाली है तो फ्रेंट्स अगर आप हमारे चैनल जेविस्टडी हप पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके पास मैं जो वेल आइकन है फ्रेंट्स इसे प्रेस करना बिल्कुल भी न भूलें जिससे की नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल सकें तो फ्रेंट्स स्टाट करते हैं आज की वीडियो तो पहले बात करेंगे holiness समरी के बारे में क्या समरी है क्या है ना तू दा कुकू वड्स वड्स तू दगुकू इस एन ओड्स तू दा मिस्टीरियस नेचर तॊ दफ दा कुकू बड्स And at the same time, it celebrates the beauty of nature. So friends, to the cuckoo है हमारी. यह क्या है? एक ode है to the mysterious nature. है ना, nature mysterious मतलब कि तुमारा रहशमाई nature. Nature के बारे में है and of the cuckoo word. जो cuckoo word है, koel है, उसका mysterious nature है, उसके बारे में बात होगी. And at the same time, it celebrates the beauty of nature. और friends, साथ ही साथ, यह nature की बात करती है, nature की सुन्दरता की, जो हमारी प्रकरती है, उसकी सुन्दरता की, बात हुई है इसमें. वर्ट्सवर्ट लिबस अप to his reputation of being a romantic poet, as he refers to the days of his childhood as golden and visionary. तो friends, it celebrates the beauty of nature. वर्ट्सवर्ट लिबस अप to his reputation of being a romantic poet. तो friends, बर्ट्सवर्ट जी जो हैं, वो अपने romantic होने की प्रतिस्ठा पर खरे उतरे हैं, क्योंकि वह अपने बच्पन के सुनहरे दिनों and golden, मतलब सुनहरे दिन जो अच्छे दिन थे और visionary, जिसमें वो vision करते थे, मतलब imagination करते थे, उनको क्या करते हैं, याद करते हैं, है न? Next, William Wordsworth discovers in nature as an uncommon power which cannot only satisfy human beings but also can transform his earth into a homeland for fairies and other supernatural agents, it is proved in this poem to the cuckoo. तो friends, क्या करते हैं, यहाँ पर, Wordsworth जी, Wordsworth discovers in nature an uncommon power, Wordsworth जी, nature में एक uncommon power को, एक ऐसी असामान्य सक्ति को सर्च कर रहे हैं, किसकी खोज में हैं, जो एक special power है, which can not only satisfy human beings, जो कि सिर्फ मनुष्य चाती को ही satisfy नहीं करेगी, बल्कि, but can transform this earth into a homeland, और इस प्रत्वी को, इस प्रत्वी को क्या कर देगी, एक homeland, मात्र भूमी में बदल देगी, कैसी मात्र भूमी में, four fairies and other supernatural elements, है न, कैसी मात्र भूमी बना देगी, कैसी जगह बना देगी, एक ऐसी मात्र भूमी बना देगी, जहां पर परियों की, और other supernatural agents की, कहानिया होंगी है न, ऐसी, एक imagination, वो करते हैं, बड़स बड़ जी, इस poem में, it is proved in this poem, to the cuckoo, और यह है, उन्होंने क्या कर दिया है, प्रूब भी कर दिया है, इस poem में, कौन सी में, to the cuckoo में, उन्होंन in the valley, घाटी में घूम रहे थे, he heard the sweet voice of a cuckoo, और उन्होंने एक voice सुनी, किस की, cuckoo की coil की, he felt delighted, और वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं, इट वोज स्प्रिंग सीजन, और किस सीजन की बात हो रही, वशंत रितू थी, the valley was full of beautiful flowers, और valley जो है, जो घाटी है, वो बहुत सुन्दर सुन्दर फूलों से भरी होई थी, clear sunshine made the atmosphere in the valley, serene and enjoyable, तो friends, जो धूप थी, एकदम साफ धूप थी, made the atmosphere, और वो क्या करती है, धूप स क्या हुआ था, जो घाटी है, वो serene, मितलब सांत and enjoyable, आनंदित और सांत कर देती है, धूप जो है, घाटी को, the poet in this, is in his extreme gladness, address the cuckoo as blith newcomer, the cuckoo appears first when spring comes to the earth, it sings happily, okay, तो friends, जो poet है, वो क्या करते है, the poet in his extreme gladness, बहुत ज़्यादा खुस है, और cuckoo जो है, उसे वो क्या कहकर पुलाते है, blith newcomer, तो friends, blith का मतलब क्या है, blith means होता, जिन्दा दिल, या फिर मतलब बहुत ज़्यादा हमें excited कर देने वाला, पुलकित कर देने वाला, खुसी प्रत करता हो, तो वो क्या कहते है, blith newcomer, है न, क्योंकि उन्होंने उसे क्यों बोला है, blith newcomer, friends, क्योंकि उसके आवाज सुनने के बाद में, उसकी voice सुनने के बाद में, poet को पहुत ज़्यादा प्रैसन्मता मिलती है, है न, और उसके आने से खुस होते हैं, वो और एक आध्याति मिक आनंद की उन्हें प्राप्ती होती है, ठीक है, तो कुकु अप्यर्स टाइम वें, spring comes to the earth, और कुकु कब दिखती है, जब की spring आता है, spring season आता है, बसंतरितु आती है, it sings happily, और ये बहुत ज़्यादा खुस हो करके गाती है, कोयल जो होती है, वो spring season में आती है, बहुत ख boyhood days, जब बसंत आता है, तो कुकु क्या करती है, singing in the valley, valley में गा रही थी, गाटी में गा रही थी, और वर्ट्सपद जी के मन में क्या करती है, उनके माइंड में क्या आता है, boyhood memories, उनके जो बचपन की यादें हैं, वो आती है, by listening to the song and its ego, the poet is reminded of his past. तो friends, जो by listening to the song and its ego, जो कोयल का गीत है, है ना, और उसकी जो प्रती दुहनी है, कोयल का गीत है, उसकी प्रती दुहनी है, उसे सुनने के बाद में, भर्ट्सपद जी अपने past को याद करते हैं, क्या करते हैं, past को याद करते हैं, he again addressed the kuku as the darling of the spring, और फिर से उसे क्या कहके बलाते हैं, darling of the spring, इसका मतलब बसंत की प्रिया, बसंत की प्यारी है ना, ऐसे बोलते हैं उसे, कि तुझे बसंत को तु बहुत ज़्यादा पसंद आता हो, तु बसंत की प्रिया है, the word is invincible through the poet, और फ्रेंट जो word है, जो की हमारी कोयल है, वो क्या है, invincible है, अद्रस्य है, वो hears its voice only, वह सिर्फ इसकी voice को सुनता है, it is mysterious that a voice is produced by an invincible word, तो फ्रेंट यह क्या है, सिर्फ उसकी voice को सुनते हैं, और यही क्या है, यहां पर mysterious है, fact, कि जो voice उसके द्वारा उत्पन की जाती है, वो क्या है, वो एक invincible word है, देखो, कभी नहीं यहां पर कुकु को अपने आँखों स नहीं देखा है, वो सिर्फ उसकी आबाद सुनते हैं, और उसी पर उन्होंने to the cuckoo poem लिख दी है, ठीक है, फिर बात आती है, the poet does not give up hope to see the word, he draw immense pleasure from the voice of the cuckoo, the memory of his boyhood experience also bring pleasure to him, friendship by mistake हो गया, to है only हाँ पर, to him, the voice of the cuckoo is the medium throw which he goes back to his past and derives pleasure, for him, his boyhood is the golden time, the poet does not give up hope to see the word, तो poet जो है, वो उम्मीद नहीं छोड़ते हैं किसी चीज़ की पक्षी को देखने की, उन्हें उम्मीद है कि वो एक ना एक दिन कॉयल को जरूर देखेंगे, he draws immense pleasure from the voice of the cuckoo, तो friends, उन्हें जो है, कुकू की voice से क्या होता है, immense pleasure, अत्यदिक आनंद की प्राप्ति होती है, अपार आनंद मिलता है, है ना, और उससे क्या होता है, उसकी अबाद सुनने के बाद उन्हें बच्पन की यादें जो हैं, वो फिर से उसके लिए क्या लेके आती हैं, खुसियां लेकर के आती हैं, उसे आनंदित करती हैं, उसकी बच्पन की यादें, कोयल की आवाज वह माध्यम है जिससे वह अतीत में जाता है और आनंदित होता है है ना पुरानी चीजों को याद करते हैं वर्चवर्ची और फिर से क्या होते हैं बहुत ज़्यादा खुशी होती है उन्हें चीजों को याद कर करके है ना फॉर हिम हिस बॉइop इस गोल्डन टाइम और उसके लिए जो हमारा हमारे पोईट है वड्चॵर्च जी है उनके लिए क्या उनका बच्पन जो है वो क्या है golden time है उन्होंने उसे अपना golden time सुनहरा समय माना है ठीक है तो friends यह थी हमारी summary ठीक है अब हम इसके जो important facts है उसकी बात कर लेते हैं कब लिखी गई है कब publish हुई है क्या क्या चीज़े थी है न यह हो गई यहां से theme अब आगे चलते हैं questions करते हैं questions के तुरू हम तो friends question number one is how many lines are there in this poem तो poem में कितनी lines हैं यह पूछा गया है friends 30 lines 32 lines 24 lines और 14 lines तो friends यहां पर कितनी lines हैं हमारी इस poem में हमारी 32 lines हैं तो option number one यहां पर correct हो जाएगा now come to the next question how many stanza are there in this poem तो friends stanza कितने हैं तो friends यहां पर stanza है 8 कितने stanza है 8 stanza है तो 8 stanza है और 32 lines है 8 stanza है friends और 32 lines है हमारी तो friends हर एक stanza में कितनी lines होंगी friends हमारी 4 lines होंगी है ना क्योंकि हां पर 8 stanza है friends और 4 lines है हर एक stanza में तो कितनी हो गई 32 lines हो जाएंगी है ना 32 lines total हो जाएंगी तो friends आगे चलते हैं what does golden time refer to golden time जो है वो किसको refer किया है वर्ट्सवर्ट जी ने हाँ पर oh it's childhood days, oh it's adolescence, oh it's old age, none of these तो friends poets के childhood days को, poets का जो childhood है बच्चपन है उसे याद करते हैं now come to the next question, themes of the poem to the cuckoo is theme क्या है friends, melody, joy and happy memories, romance और separation तो friends इसका जो correct answer होगा वो क्या होगा, joy and happy memories उन्हें खुसी भी मिल रही है और वो पुरानी यादों को मतलब पुरानी चीज़ों को याद कर रहे हैं और उससे भी आनंदित हो रहे हैं now come to the next question, oblith, oblith newcomer, I have heard, I have tea and rejoice lines are from to the cuckoo, friends ये कौन सी lines हैं, ending lines, opening lines, sixth line of the poem, eighth line of the poem guess कीजिये friends, क्या होगा, तो friends ये हैं हमारी कौन सी lines, opening lines, कौन सी lines है friends, opening lines है now come to the next question, next question is, the poet begins poem how he came across the cuckoo song while he was point जो है poem को start करता है, कि कैसे वहें आया था, कुकू के song को सुनता है, कैसे while he was, जब वहें क्या कर रहा था, sleeping, upset था, lying on the grass, all of them are right क्या वहें सो रहा था, क्या वहें upset था, क्या वहें घास पर लेटा हुआ था, या फिर चारों के चारों सही हैं, तीनों के तीनों तो friends, इसका जो correct answer है, वो है, lying on the grass, वो लेटा हुआ था घास पर, जब है, वो यम को सुनता है, sorry, point, जो कुकू की, वो इसको सुनता है Now, come to the next question, next question is, what was used to wonder, in search of the cuckoo, because he wanted to see his object of devotion with his own eyes So friends, what was used to wonder, aimlessly, with aim, in a group, with her wife Sense लगाईए, friends, क्या हो सकता है, अपनी wife के साथ घुम रहे थे, no, group में भी नहीं थे, नहीं थे, क्योंकि वो तो घास पर लेटे हुए थे, अभी बात हुए थे तो aim से घुम रहे थे, no, friends, इसका जो character answer है, वो क्या हो जाएगा हमारा What's worth used to wonder, aimlessly Aimlessly, तो friends, option number A is correct here Now, come to the next question, next question is Honor of the poem, to the cuckoo is तो friend, honor क्या है, comedy है यह, tragedy है, या lyrical pastoral poem है, या फिर none of these कैस कीजे, friends, तो क्या होगा इसका answer, a lyrical pastoral poem ठीक है, now, come to the next question, next question is The poet calls cuckoo, dash dash dash, because he had not seen in the bird, but only heard its voice, through trees, grass and woods He calls the cuckoo, darling of the spring, because its voice can be heard only in the season of spring Poet, जो है, cuckoo को क्या कह करके बोलाता है, क्या बोलता है, wandering voice, flight voice, joyous voice, और melancholic voice तो, friends, यहाँ पर वो क्या कहते हैं, क्योंकि, because he had not seen the word, सिर्फ इसकी आवाज सुनी है, है ना, और उसने उस poem को, sorry, उस इस cuckoo को, इस bird को देखा नहीं है, तो, friends, यह कहते हैं, इसे, the poet calls cuckoo, boundering voice, boundering voice, मतलग, चलती फिरती आवाज, घूमती भी आवाज, Now, come to the next question, next question is, in the stanza, the poet shares his school days experience, he used to listen to the voice when he looked way in the forest tree and the sky, तो, friends, चांप पूछा गया, कि किस stanza में poet अपने school days के experience को share करते है, he used to listen to the voice when he looked way in the forest tree and the sky, तो, friends, second stanza में, fourth में, five and six में और none, तो, friends, यहाँ पर जो correct answer है, वो होगा, five and six, जो five and six stanza है, friends, उसमें childhood days की बात की गई है, school days को, उन्होंने यहाँ पर discuss किया है, fifth and sixth stanza में, now, come to the next question, next question is, what does golden time refer to, जो golden time है, उसे, वो refer किसके लिए क्या है, friends, golden time किसे बोला है, इस पोयम में, the poet's school time, when he used to listen to the voice, which he looked away in the woods, trees and in the sky, when he was in his adolescence, all are correct, तो friends, golden time, वो school time को भी कहता है, और जब वह school जाया करता था, और आबास सुना करता था, जब जाडियों में, पेड़ों में और आसमान में, when he was in adolescence, वह अपने बच्पन में था, किशोर रवस्ता में था, all are correct, वो अपने यादों, पुराने अतीत की यादों की तो बात करता है, golden time, तो जब वो school जाता था, या फिर जब वो रास्ते में उनकी आबास सुनता था, या फिर वो जब अपनी adolescence में था, तो all are correct here, The next question is, the rhyming scheme of the poem is, A, B, A, B, A, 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 B, B, A, B, B, A, B, C, A, तो friends, पूचागा है कि rhyming scheme क्या है, तो friends, इसकी जो rhyming scheme है, वो है, A, B, B, A, ठीक है, Option number A is correct here, sorry, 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 sorry guys, इसकी जो rhyming scheme है, वो है, हमारी A, B, A, B, ठीक है, by mistake हो गया है, वो friends, A, B, A, B है, इसकी correct rhyming scheme, okay, now come to the next question, next question is, what imagery does Wordsworth use to poetry beauty of nature in the poem, what imagery, किस imagery का use किया है, to portray the beauty of nature, उन्होंने प्रकरती की सुन्दर्था को चित्रित करने के लिए, किन-किन imagery का प्रयोग किया है, कुकु की voice का, grass and hills का, जाडियों का, tree and sky, आसमान का और पेड़ों का, या फिर all of the above, तो friends, guess कीजे, क्या हो सकता है, इसका answer, तो friends, इसका जो answer है, वो क्या हो जाएगा, all of the above, सभी की बात की है, उन्होंने, सभी imagery लगाई है, now come to the next question, the setting of the poem, to the cuckoo is, तो friends, setting कहां है, कहां पे ये poem, compose की गई है, a hill in summer, a countryside in spring, a valley in spring, bank of the river, तो friends, इसका जो correct answer होगा, आपको पता ही है, valley in the spring, एक घाटी की बात है, और वसंत्रितु का मोशम था, now come to the next question, in what way does the poet not welcome to the cuckoo, इन में से किस वे में, वो cuckoo का स्वागत नहीं करते हैं, ठीक है, क्या नहीं बोलते हैं, उसे, a doll, darling of the spring, a blith newcomer, और blessed bird, तो friends, darling of the spring बोला था, याद है हमें, a blith newcomer भी बोला है, और blessed bird भी बोला था, तो नहीं बोला है, तो उन्होंने, उसे गुडिया थोड़ी बोला था, तो friends, इसका जो correct answer होगा, a doll, क्योंकि यहाँ पर पूछा, note, क्या पूछा है, poet not welcome, क्या कह करके, उसे नहीं बुलाते हैं, तो a doll कह करके, नहीं बुलाया है, now come to the next question, next question is, the reason for the poet calling the word a wandering voice, उसे wandering voice बोला था, उसके पीछे reason क्या है friends, किस बजहे से उन्होंने wandering voice बोला है, कुकू के लिए, the word was flying from tree to tree, जो पक्षी है, वो एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर ओड़ रहा था, its voice get lost in the hills, उसकी जो voice है, वो hills में क्या हो जाती है, गुम हो जाती है, the voice wonders from hill to hill, जो उसकी voice है, वो hills, hill to hill, है न, कि एक जो पहाड़ी है, उस दूसरी पहाड़ी पर जाती है, एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी पर उसकी voice जो है, वो घूमती रहती है, wonders, now, the poet could not catch the word, क्योंकि वह पक्षी को पकड़ नहीं सकता है, could not catch the word, तो friends, guess कीज़े, क्या होगा, उसे wandering क्यों बोला है, यह पुछा गया, wandering voice क्यों बोला है, because the voice wanders from hill to hill, जो उसकी आवाज है, वो एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी में गूंजती रहती है, इस बज़े से wandering बोला है, रुखती नहीं है, कभी उसे उधर से आवाज सुनाई देती है, उसकी कभी उधर से आवाज सुनाई देती है, now come to the next question, and next question is, which word meaning is talking continuously, इन मैंसे किस सब्द का मतलब, लगातार बोलते रहना है, beget, babbling, blit, all are right, तो friends, इसका जो correct answer होगा, वो है babbling, babbling means पी क्या तब बखबख करना, लगातार बोलते रहना है ना, next question is, which word tells that the word is happy and carefree, कुन सा सब्द है इन मैंसे जो बताता है, कि word जो है, पक्सी जो है, वो happy है और carefree है, row, row, fiery, blit, और we get, तो friends, इसका जो correct answer हो जाएगा, वो है blit, ठीक है, blit, क्योंकि friends, इसमें जो बात होई थी, कि जिन्दा दिल है, वो बहुत ज़्यादा मजलब कि, attract करता है, फक्सी, है ना, तो blit newcomer बोला था ना, वर्चपर जी ने उसे starting में, now come to the next question, next question is, the poet call the word a mystery because, poet जो है, उसे mystery बोलते हैं, रहश्य बोलते हैं, पक्सी को क्यों, because he could not catch the word, because the word was playing hide and seek, because he could not find the word, all are correct, क्योंकि वो पकड़ नहीं पाए थे, या फिर वो hide and seek के लई थी, या he could not find the word, तो फ्रैंट्सीस का जो करेक्ट आंसर है, वो है, because he could not find the word, उन्हें पक्सी कहीं मिलता नहीं है, वो सिर्फ उसकी आबाद सुनते हैं, और एक imagine करते हैं, और उसी पर उन्होंने पोएम लिख दी है, ठीक है, now come to the next question, next question is, how does the earth appear to the poet, after hearing the cuckoo's voice, जो फ्रैंट्स कुकू की आवाज है, उसे सुनने के बाद में, वर्ट्सपर्थ जी को अर्थ कैसी लगने लगती है, रियल लगने लगती है, unsubstantial लगने लगती है, dream world लगने लगती है, और none, देखो friends, कुकू जो है, वो sky में है, आकास में है, तो उन्हें उसकी आवाज सुनाई देती है, ठीक है, तो उन्हें प्रतवी क्या लगने लग जाती है, unsubstantial, इसका मतलब है friends, unsubstantial का मतलब क्या है, तुच, छोटा है न, क्या कह सकते हैं, निर्मूल, जिसका कोई मूल ले नहीं हो, मतलब कोई जादा, बहुत बड़ी चीज नहीं लगती, क्या लगने लगती है, उन्हें निर्मूल लगने लगती है, प्रतवी का कोई मूल्य नहीं है ऐसे लगने लगती है क्यों कि उन्हें आकास में ही और उस पक्सी की वो इसमें ही सब कुछ दिखाई देने लगता है तो फ्रेंच इसका जो आंसर है वो क्या हो जाएगा उसे क्यों कहते हैं क्योंकि उन्हें पक्सी जो है वो अद्रस से है उन्हें दिखाई नहीं देखा है now come to the next question and next question is यह आज का last question भी है friends which of the following could be the theme of the poem इन मैंसे कूंसी theme हो सकती है poem की nature is destructive, nature is unreal, nature bring us joy तो friends इसका जो correct answer क्या होगा वो है friends हमारा nature brings us joy unreal नहीं कह सकते हैं और destructive थोड़ी होती है प्रत्वी nature जो होती है हमारी प्रकर्टी जो होती है तो nature जो है हमारे लिए कहलाती है joy आनन्द की अनुभूती करती है तो friends ये थी हमारी आज की वीडियो तो friends अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर कर दीजेगा और अब भी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा और friends अब जो नई वीडियो आएंगे वो TGT के साथ साथ हम अपना KVS को भी ले करके चलेंगे क्योंकि KVS में वेकेंसी आ चुकी है तो friends thanks for watching this video